नमस्कार, HornbillTV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विशाल गर्ग। आज बातचीत में हमारे साथ मौजूद है धर्मपुर से बीजेपी विधायक विनोद चमोली जी। सर, बहुत स्वागत है आपका HornbillTV में। सर, सबसे पहले मेरा सवाल यही है कि जिस तरह से आपदा जैसे हालात उत्तराखंड में देखने को मिल रहे हैं, किस तरह की तैयारियां भी हैं राज्य सरकार के स्तर पर, आप किस तरह की तैयारियां देख रहे हैं सर?
देखिए, हम जानते हैं कि उत्तराखंड अपने आप में आपदा प्रदेश भी है और हर वर्ष हमको आपदा से दो चार होना पड़ता है। वर्तमान में कई जगह समस्याएं खड़ी हैं, कुछ मौतें भी हुई हैं और हमारे यात्रा रूट पर काफ़ी डैमेजेस हुए हैं। और ये भी आप देख रहे होंगे कि माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं स्पॉट टू स्पॉट विजिट करके वहाँ की समस्याओं का समाधान भी कर रहे हैं, उसकी समीक्षा भी कर रहे हैं। और जहाँ जहाँ पर आवश्यक इमदाद जानी चाहिए आवश्यकता अनुसार वो उसको भेजी जा रही है। आर्मी भी इस काम में लगी है, एसडीआरएफ इस काम में लगी है। तो आप देख रहे हैं कि पूरे उत्तराखंड में जहाँ भी इस तरह की समस्याएं आ रही हैं, पूरी सरकार मुस्तैदी से अपना काम करके वहाँ पर राहत का कार्य कर रही है।
लेकिन सर, जिस तरह से अब देख भी रहे हैं कि आपदा बेहद ज़्यादा बढ़ी है और इस बार चारधाम यात्रा भी चरम पर थी, इस तरह से हम देख रहे थे कि वहाँ पर चिनूक हेलीकॉप्टर की मदद ली गई और अलग-अलग संस्थाएं भी वहाँ पर लगी हुई हैं, क्या कुछ कहेंगे सर?
देखिए, नेचुरल कैलेमिटीज़ को रोकना तो इतना आसान होता नहीं है, लेकिन हाँ, पोस्ट कैलेमिटी जब कोई बात घटना घट गई, पोस्ट डिजास्टर कैसे मैनेजमेंट होना चाहिए वो उत्तराखंड सरकार कर रही है। और आप देख रहे हैं कि हम लोगों ने जिस स्तर पर भी जो भी प्रयास हो सकते हैं वो सारे कर रहे हैं और लोगों को राहत देने का काम कर रहे हैं।
जी, सर, जैसे कि देखा भी जा रहा था कि विपक्ष ने एक यात्रा चलाई थी, केदारनाथ बचाओ यात्रा, तो उनकी यात्रा भी स्थगित हो गई है, उसको आप किस रूप में देख रहे हैं?
केदारनाथ यात्रा जो कांग्रेस ने निकाली, मैंने शुरू में ही कहा था कि कांग्रेस की ये केदारनाथ यात्रा पूर्ण होने वाली नहीं है, क्योंकि केदारनाथ हमारा जागृत ज्योतिर्लिंग है और इसके नाम पर जो भी राजनीति करेगा उसको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और केदारनाथ यात्रा कोई उनकी आपदा के कारण रुकी ऐसा नहीं है, वहां के लोगों ने उसका विरोध किया है, उस विरोध को उनको झेलना पड़ा, वापस आना पड़ा है। तो निश्चित तौर पर कांग्रेस को समझ में आना चाहिए कि हर चीज पर राजनीति करना ठीक नहीं है। केदारनाथ हमारी आस्था का विषय है, हमारी श्रद्धा का विषय है, उस पर राजनीति करना, राजनीतिक स्टंट करना ये उचित नहीं है। और मैंने पहले भी कहा है कि इसका उनको नुकसान होने वाला है। और आगे क्योंकि चुनाव को लेकर ये यात्रा थी, आप देखना अभी चुनाव होंगे, वहाँ पर कांग्रेस को बहुत बुरी तरह हार मिलने वाली है, मुँह के वो खाने वाले हैं और उनको बाद में रियलाइज होगा कि हमको इस धार्मिक मसले पर राजनीति नहीं करनी चाहिए थी।
यानी कि आपको लगता है कि जो पूरा ये यात्रा कांग्रेस की रही है वो उपचुनाव को लेकर के ही रही है?
नहीं, मुझे क्या लगता है, पूरी दुनिया को लगता है, ये निश्चित है। केदारनाथ तो चिरंत काल से है, तो पहले क्यों नहीं किया गया? ये धार्मिक यात्रा होती तो ये पहले भी कभी भी कर सकते थे, लेकिन एक टाइमिंग है उसकी, क्योंकि अब चुनाव सर पर है तो उन चुनावों को देखते हुए उन्होंने उस यात्रा को ऑर्गेनाइज किया, भाजपा को लपेटने की कोशिश की है, लेकिन हमें लपेटते लपेटते वो खुद लिपट गया। अब उनके पास जवाब नहीं है, वहाँ के लोग खुद नाराज है इस बात को लेकर, और आगे निश्चित तौर पर वहाँ के लोग इसका जवाब भी उनको देंगे।
लेकिन सर लगातार वो केदारनाथ में सोना चोरी का मामला भी उठा रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि ये जो यात्रा उन्होंने शुरू की थी वो तब की थी जब दिल्ली के बुराड़ी में केदारनाथ धाम बनाया जा रहा था।
नहीं, लेकिन जब उस पर सरकार ने समाधान निकाल दिया तो यात्रा स्थगित भी तो हो सकती थी, क्योंकि उसके बाद ही निकाली उन्होंने। समाधान पहले निकाल दिया, सरकार ने कानून पहले बना दिया, सरकार ने अपनी मंशा स्पष्ट कर दी, उसके बाद यात्रा, ठीक है आपने पहले घोषित की होगी, लेकिन उसके बाद तो यात्रा नहीं होनी चाहिए थी। तो, तो कम से कम वहां पर तो उसको रोक सकते थे। जहां तक सोना चोरी का मामला, मेरा बड़ा स्पष्ट कहना है कि जिस किसी को भी ये संदेह है कि वहां सोना चोरी हुआ है और उसके बाद यदि कोई प्रमाण तो एफ I R launch करे, मुकदमा कायम कराए ना, उसमें जांच होगी, क्या दिक्कत है? मना थोड़ा ना कर रहे हैं। ये वो बोल रहे हैं ना, एक पक्ष बोला कि वहां सोना चोरी हुआ, अगर तुमको लगता है सोना चोरी हुआ है तो आप एक एफ I R launch करा दीजिए ना किसी के खिलाफ, उसके बाद जांच करेंगे, और अगर चोरी हुआ होगा, जो लोग उसमें लिप्त होंगे उनके ऊपर कठोर से कठोर कार्रवाई होगी और सामाजिक बहिष्कार तक उन लोगों को जो केदारनाथ में जाके इस तरह का काम करेंगे। लेकिन आप, आप स्पष्ट तो करिए कि किसने ये किया है, या तो आप नाम लीजिए, एफ I R launch कीजिए, उसके लिए आगे तो आइए। सिर्फ बयान देने से और एक हवा में एक विषय छोड़ देने से एक माहौल बना देना और फिर उसके आड़ में राजनीति करना, ये पर्याप्त नहीं है, क्योंकि अगर आप कुछ कहते हैं उसके पीछे तथ्य भी होने चाहिए।
सर राजधानी के हालात भी किससे छिपे नहीं हैं। जैसे ही बरसात आती है पूरी जलमग्न राजधानी हो जाती है, लेकिन राजधानी के आज भी हालत इतने बदतर हो जाते हैं। ऐसे में आप किसको इसका दोषी मान रहे हैं सर? आप तो क्योंकि खुद भी विधायक हैं।
नहीं, देखिए, सरकार भी समय समय प्रयास करती है। हमने भी बहुत सारे ऐसे स्पॉट थे जहाँ पर वाटर लॉगिंग होती थी, उनका समाधान भी किया अपने रहते हुए। लेकिन मैंने शुरू से कहा है कि देहरादून में जिस तरह नहरें बंद हो गई, अनियोजित निर्माण चल रहा है, इलीगल प्लॉटिंग चल रही है, उस पर एमडीडीए का शासन का प्रशासन कोई नियंत्रण नहीं है। तमाम मलिन बस्तियां जहाँ जहाँ बनी हैं वहाँ पर जो निकासी के मुहाने थे वो बंद कर दिए गए, तमाम नाले थे जो पाट दिए गए, बड़े नाले नालियों में तब्दील कर दिए गए। बहुत सारा विषय है ये, अगर इसके कारणों पर आप जाएंगे तो बहुत सारे कारण इसके निकलेंगे जिनके कारण आज ये दिक्कतें सामने खड़ी होती हैं। इसका एकमेव समाधान जो मुझे पहले भी दिखता था जी मेयर के नाते, आज भी दिखता है कि देहरादून को लेकर ड्रेनेज का मास्टर प्लान आना चाहिए। और मैं उस समय नगर निगम में था तो हमने कोशिश की थी कि एक मास्टर प्लान इसके लिए आए। उस समय साढ़े तीन सौ करोड़ का एक प्रोजेक्ट जल निगम के द्वारा बनाया गया था, मेरे सामने आया था। उसमें कुछ खामियां थी, मैंने कहा था इसको दूर करके हमको लाइए, लेकिन वो मेरे रहते हुए आ नहीं पाया। सात आठ सौ करोड़ तक वो लागत बढ़ गई थी। लेकिन मुझे खुशी है कि मेरी सरकार ने मेरी इस बात को समझा और वर्तमान समय में देहरादून का मास्टर प्लान बन रहा है इस समय, और निकट भविष्य में जैसे हमारा होमवर्क पूरा हो जाएगा, ग्राउंड वर्क पूरा हो जाएगा, उसके बाद हम उसके अप्रूवल पर जाएंगे, उसके लिए फंडिंग पर जाएंगे और लगभग 2000 करोड़ से अधिक लागत का ये हमारा मास्टर प्लान धरातल पर आने वाला है। और जिस दिन हम इसको लागू कर जाएंगे, इसमें 2-3 साल लग सकते हैं, लेकिन उसके बाद हम देखेंगे देहरादून में ड्रेनेज की समस्या का भी समाधान हो जाएगा और हम लोग बहुत तेजी से उस काम को आगे बढ़ा रहे हैं।
सर, क्या लग रहा है कि स्मार्ट सिटी से भी कुछ लाभ हुए हैं राजधानी देहरादून को, क्योंकि स्मार्ट सिटी की कई तरह की खामियां भी देखने को मिलती हैं लगातार?
देखिए, मिला जुला असर है। स्मार्ट सिटी में पैन सिटी भी कुछ काम हुआ है, जैसे ट्रैफिक पर काम हुआ है, जिसकी मॉनिटरिंग हम इस समय करते हैं, बाकायदा ऑनलाइन मॉनिटरिंग होती है, वो हमको लाभ मिला है। कई सारे स्कूलों को हमने चाइल्ड फ्रेंडली बनाया है, वहाँ के आसपास हमने उस एरिया को ठीक करने का काम किया। हालांकि उसमें अभी एक फेज़ बाकी है। मैंने कहा था भाई जिन स्कूलों के आसपास के इलाके को आप चाइल्ड फ्रेंडली बना रहे हैं, जहाँ उस चाइल्ड को बैठना है, जिस स्कूल के अंदर उसको रहना है, वहाँ अंदर की व्यवस्थाएं भी ठीक होनी चाहिए, उसको अच्छे माहौल मिलना चाहिए। वो भी फेज़ बाकी है, लेकिन वो भी मैंने कहा है। इसी बहाने कुछ सड़कें शहर में बनी हैं, कुछ नालियाँ बनी हैं, लेकिन दूसरे, दूसरा पक्ष ये भी है कि जो निर्माण हुआ है, जो काम हुआ है, वो जिस तरह होना चाहिए था वो पूरी तरह से नहीं हो पाया। उसके कारण भी कई जगह पानी जल भराव हो रहा है, वो दिक्कतें आ रही हैं। और मैंने कहा भी कि जो नगर निगम ने डीपीआर स्वीकृत करके दिया था बोर्ड से, उसको एज it is नहीं उतारा गया है, उसको बदल दिया गया, उसमें तमाम चेंजेस किए गए, जिसके कारण जो मंशा हमारी थी, जिससे हम चाहते थे कि स्मार्ट सिटी में ये सब कामें हों, वो काम नहीं हो पाया है। तो मिला जुला उसका असर है, कहीं चीज़ें ठीक दिखती हैं तो कहीं चीज़ें खामियां दिखती हैं, लेकिन <coughs> जो उसमें खामियां हैं उनको सरकार अपने स्तर पे दूर करने का प्रयास कर रही है, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। जैसे मोटे तौर पे आड़त बाजार को चौड़े करने का मामला था, तो हमने स्मार्ट सिटी में ले गए थे। फिर बाद में ये हुआ कि भाई एमडीडीए उसको टेकअप करेगा, बाद में एमडीडीए ने भी उस पर हाथ खड़े किए, तो फिर शासन में हम ले गए उसको, फिर शासन ने उसमें इंटरवीन किया और आज वो आड़त बाजार चौड़ीकरण का रास्ता सा, साफ हो गया है, अलग आड़त बाजार बन रहा है। तो एक बड़ा काम हो रहा है देहरादून में, क्योंकि देहरादून में दो बॉटल नेक थे, चक्रोता रोड और आड़त बाजार, जिसमें मैं 97 से लगातार काम कर रहा हूँ। तो चक्रोता रोड तो हम कर पाए मेयर रहते हुए, आड़त बाजार मेरा काम अधूरा रह गया था, तो विधायक बनने के बाद आज उसको मैं पूरा कर रहा हूँ। तो इस प्रकार बहुत सारे मामले हैं जो हमने ठीक भी किए हैं, लेकिन अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है जिसमें हम लोग लगे हुए हैं।
सर, आपके जो सहयोगी विधायक है खजान दास जी, वो कहते हैं कि अधिकारियों की लापरवाही का नतीजा है ये जो राजधानी आज भी डूब जाती है, और ये लेकर के उन्होंने सीएम साहब से भी अपनी मीटिंग की और उसमें ये बातें रखी कि अधिकारी नहीं सुनते हैं या जो काम गंभीरता के साथ करने चाहिए वो नहीं करते हैं।
मैंने कहा ना कि स्मार्ट सिटी का जो मूल जो डीपीआर था, जिस पर काम होना था, उस पर काम नहीं हुआ। तो कहीं ना कहीं इसमें अधिकारियों की भूमिका है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब जैसे हम दर्शनलाल चौक के पास वो सेंट थॉमस के सामने आज जल भराव की स्थिति बनी हुई है। मैंने उसी समय कहा था कि तुम्हारा नाला ऊंचा हो रहा है, वो फुटपाथ बहुत ऊंचा हो गया, ये पानी जाएगा कैसे इसमें, यहाँ पर जल भराव होता है, ये रुक जाएगा। अगर उस समय उस चीज़ को एड्रेस कर दिया गया हो तो उस प्रॉब्लम को, तो शायद वो समस्या हल हो जाती, लेकिन नहीं हुई। तो कहीं ना कहीं अधिकारियों की अनदेखी भी इसमें शामिल है और जो हमारे अनुभवों को लाभ अधिकारी ले सकते थे वो लाभ उन लोगों ने उस तरह लिया नहीं है, जिसका खामियाजा शहर भुगत रहा है।
सर, अतिक्रमण भी एक बड़ी वजह है शहर में, ये हम देखते भी हैं और अक्सर इस पर कार्रवाई भी होती है, छुटपुट कार्रवाई होती है, लेकिन फिर रोक दी जाती है। किस रूप में आप इसको देखते हैं, क्या कहेंगे सर?
देखिए, अतिक्रमण पर तो पॉलिटिकल विल चाहिए, सिर्फ प्रशासन को आप दोषी नहीं कह सकते। प्रशासन अपना काम करना चाहता है, लेकिन कहीं ना कहीं जो पॉलिटिकल लोग हैं वो बीच में आके खड़े होते हैं, चाहे वो अलग-अलग व्यापारिक संगठन हो, अलग-अलग बाकी के संगठन हो, या पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो हमारे लीडर्स हैं, जो जनप्रतिनिधि हैं, वो भी कई बार आड़े आ जाते हैं, तो उसके कारण भी काफ़ी दिक्कतें होती हैं। लेकिन उसमें भी हमने काफ़ी सक्सेस पाई है। जब हाई कोर्ट के आदेश हुए और कई जगह हम लोगों ने अतिक्रमण हटाया, हमने टर्नर रोड पर हटाया, आज हम टर्नर रोड चौड़ा कर चुके हैं। हमने मेवाला रोड पर हटाया, मैं अपनी विधानसभा की बात कर रहा हूँ, मेवाले में इस समय काम चल रहा है, वो हटा चुके हैं हम लोग। हमने बंजारा वाले क्षेत्र में हटाया, वहाँ भी हमारा सैंक्शन है, इसमें एडीबी का काम चल रहा है, उसके बाद पीडब्ल्यू उस पर काम करने वाला है। तो कई जगह हमने ठीक भी की हैं, लेकिन अगर पॉलिटिकल विल हो तो ही ये संभव हो सकता है। ये सिर्फ शासन प्रशासन के हवाले छोड़कर इसको कर पाना संभव नहीं है, क्योंकि उनके आड़े भी अगर कोई आता है तो पॉलिटिशियन ही आता है। तो पहले पॉलिटिकल विल होनी चाहिए, पहले हमको ठीक होना पड़ेगा, तब शहर ठीक हो पाएगा।
सर, लेकिन आप क्या मानते हैं कि निकाय चुनाव भी आने वाले हैं और लेकिन अब ऐसे अगर राजधानी में पानी भरा रहेगा तो राजधानी के जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी से दूरी बनाएंगे, क्योंकि सरकार अभी आपकी है, सत्ता अभी आपकी है।
नहीं, लोग भी सब समझते हैं, देखिए उसके कारणों को भी समझते हैं, जो प्रयास हो रहे हैं उनको भी वो देख रहे हैं। उन्होंने तमाम पिछली सरकारें भी देखी हैं, तो जितने गंभीर प्रयास भाजपा की सरकार में हो रहे हैं और होते रहे हैं वो पहले कभी हुआ नहीं है। तो मैं समझता हूं कि शहर की जनता बीजेपी के साथ जाएगी और जैसे मैंने बताया कि बीजेपी की ही सरकार है जो आज हम 2000 करोड़ से ऊपर का ड्रेनेज प्लान बना रहे हैं, जिसका भविष्य में हमको लाभ मिलने वाला है। तो देहरादून की जनता, पढ़ी लिखी जनता इन सब चीज़ों को समझती है। तो मैं समझता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी की अच्छी स्थिति रहेगी और हम बहुत अच्छी तरह कंफर्टेबल मेजोरिटी के साथ अपना बोर्ड बनाएंगे।
धन्यवाद सर HornbillTV से बातचीत करने के लिए। तो विनोद चमोली जी को आप सुन रहे थे, जिन्होंने राज्य सरकार के तौर पर और बीजेपी के तौर पर अपना पक्ष रखा है। HornbillTV के लिए देहरादून से विशाल गर्ग। भाजपा का सदस्यता अभियान लगातार जारी है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदस्यता लेकर इस अभियान की शुरुआत की, तो वहीं राज्य में भी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सदस्यता ली है, जिसके बाद तमाम विधायकों ने, सांसदों ने भी सदस्यता बीजेपी पार्टी की ले ली है। ऐसे में बातचीत करने के लिए हमारे पास वरिष्ठ नेता विधायक खजानदास जी भी मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका HornbillTV में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, जिस तरह से आपका सदस्यता अभियान चल रहा है, किस रूप में ये चलाया जा रहा है और क्या इसके पीछे की रणनीति है?
देखिए, सदस्यता अभियान हमारा हर छः साल के बाद होता है। पहले 2014-15 में हमने इसकी शुरुआत की थी और उसके बाद फिर 20 में भी इसकी शुरुआत की थी, 19-20 में, किंतु उस समय कोरोना काल में हमने फिर स्थगित कर दिया था उसको और अब जाकर के हम इस 24 में इसको प्रारंभ कर रहे हैं और प्रारंभ कर दिया है। कुल मिलाकर के हमारा लक्ष्य है कि जिस राज्य में जितना वोट पड़ा है उसका 75% हम सदस्य बनाएंगे। और जिस तरह से अभी शुरुआत परसों से हुई है, यानी कि आ, हमारी शुरुआत 3 तारीख से यहाँ से माननीय मुख्यमंत्री जी ने सदस्यता ली है और सदस्यता के बाद तमाम सब जिले के विधायकगण हो गए, हमारे सांसदगण हो गए, हमारे अध्यक्ष हो गए, जिला अध्यक्ष हो गए, सभी ने अपने अपने जिलों में इसको प्रारंभ कर दिया गया है। और पहले दिन हमारी तकरीबन 3 लाख कुछ सदस्य बने उत्तराखंड में। और हमारा लक्ष्य है कि जितना वोट भारतीय जनता पार्टी को आ, इस चुनाव में पड़ा, सांसद के चुनाव में, यानी कि 28,33,000, उसका हमने 75% यानी कि 75% हमको सदस्य बनाने बनाने हैं और इस लक्ष्य को हम हासिल करेंगे। और हम जो बूथ लेवल पे जो हमारा छोटा बूथ है उसमें हम 200 मेंबर्स बनाएंगे और जो बड़ा बूथ है जहाँ पर उसमें हम तीन भी तीन सौ भी बना सकते हैं, 400 भी बना सकते हैं। तो ये हमारा लक्ष्य है।
जी विधायक जी, क्या इसके अलावा आपका कोई अलग से भी टारगेट है या फिर ऐसा है कि नए सदस्य जो जोड़े जाएंगे पार्टी में, क्योंकि ये तो पुराने चेहरे हैं ही, बाकी कुछ अलग जो चेहरे हैं उनको जोड़ने का?
बिल्कुल, हम अभियान चला रहे हैं। जो हमारे नए वोटर्स हैं और नए सदस्य जो भारतीय जनता पार्टी में आस्था व्यक्त करना चाह रहे हैं, अभी तो सबकी सदस्यता समाप्त हो गई, यानी कि जीरो पे है। अब नए सदस्य बनने के लिए सबको हम प्रेरित भी कर रहे हैं, सबको उत्साहित कर रहे हैं और मुझे लगता है कि लोग भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बनना चाह रहे हैं। और देश के प्रधानमंत्री जी का जो लक्ष्य है, यानी कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत विकसित हो, विकसित भारत की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं और इसीलिए ये सदस्यता अभियान हम चला भी रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रति लोगों की आस्था है और इसी के निमित्त हम कर रहे हैं। यानी कि हम अब छोटे-छोटे कैंप भी लगाएंगे, घर-घर जाएंगे, लोगों को भारतीय जनता पार्टी के प्रति सदस्यता के लिए प्रेरित करेंगे। ये हमारा काम है।
देश और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के रूप में भारतीय जनता पार्टी को देखा जाता है, किस रूप में आप देख रहे हैं? एक लीडरशिप भी यहाँ पर आपको मिलती है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, आ, किस तरह से आप इसको देख रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं पहला शुरुआत उन्हीं से हुई है और अब आने वाले समय में पार्टी को और किस तरह से विकसित करने का काम लगातार जारी है।
देखिए, सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दो तारीख को बने, फिर तीन तारीख को राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने सदस्यता ग्रहण की और सभी जिलाध्यक्ष, विधायकगण, सांसदगणों ने ली। और इसी के निमित्त हमारा लक्ष्य है कि हम उस लक्ष्य को पूरा करें और घर घर जाकर के लोगों से बातचीत करते हुए, लोगों को आकर्षित करते हुए, और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बनी। जब हमने इसको चौदह पंद्रह में बनाया तो उस समय हमारे ग्यारह करोड़ सदस्य बने पूरे हिंदुस्तान में, और फिर जाकर के जब विस्तार किया तो हम सत्रह अठारह करोड़ में पहुंचे। और अब हमारा लक्ष्य है कि जो वोट पूरा भारतीय जनता पार्टी को पड़ा है अभी दो हज़ार चौबीस के चुनाव में, उसके करीबन हम पिचहत्तर परसेंट हम सदस्य बनाएंगे। इस लक्ष्य को हम हासिल करेंगे और इसमें हमारा संगठन, हमारे तमाम कार्यकर्ता इसमें लगे पड़े हुए हैं। और सक्रिय सदस्य बनने के लिए हमने जो हमारा संगठन है, हमारे माननीय अध्यक्ष महेंद्र भट्ट जी और संगठन महामंत्री अजय जी ने ये लक्ष्य रखा है कि सौ मेंबर जो बनाएगा वो सक्रिय सदस्य होगा। तो इसलिए सब अपने अपने अभियान में लगे हुए हैं और सदस्य बना रहे हैं।
अच्छा, कांग्रेस भी क्योंकि लगातार इसको लेकर के तंज कसती हुई नजर आ रही है, लगातार कांग्रेस ये कह रही है कि जो पुराने लोग हैं उन्हीं को पार्टी सदस्यता बना दे रही है, उन्हीं को सदस्य बना रही है, क्या नए लोग नहीं मिल रहे? तमाम इस तरह की चर्चाएं हैं, तमाम इस तरह की बातें वो कहते हुए नजर आ रहे हैं।
देखिए, कांग्रेस तो कुछ ना कुछ कहेगी और वो तो सारी राजनीति जो आज कांग्रेस की चल रही है वो भारतीय जनता पार्टी की नकल कर रही है। और मैं कहना चाहूँगा कि हम जिसको निष्कासित करना होता है छः साल के लिए निष्कासित करते हैं, और भारतीय जनता पार्टी की जो गाइडलाइन है, भारतीय जनता पार्टी का जो संविधान है, उसमें छः साल तक की सदस्यता रहती है, यानी कि छः साल के बाद उसको आ, नया सदस्य बनना ही होता है, चाहे कोई भी हो, एक्स वाई जेड, चाहे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हों, चाहे हमारे प्रदेश के अध्यक्ष हों। इसलिए ये हमारा अभियान चलता है। हम पुनः आज की डेट में जीरो हैं और हम किसी पार्टी के सदस्य नहीं हैं, और जब हम सदस्यता ग्रहण करेंगे, सदस्यता लेंगे, तब हम भारतीय जनता पार्टी के सदस्य छः साल तक होंगे, यानी कि छः साल के बाद फिर नया परिवर्तन होगा। तो इसलिए ये हमारा जो संविधान है भारतीय जनता पार्टी का, उसी के निमित्त हम काम कर रहे हैं।
अच्छा, इससे पार्टी को कितनी जो है मजबूती भी मिलती है, या फिर एक कार्यकर्ता भी एक, क्योंकि देखा जाता है भारतीय जनता पार्टी में तो कोई कार्यकर्ता को उठाकर मुख्यमंत्री भी बना देते हैं, प्रधानमंत्री तक बना देते हैं, तो किस रूप में आप इसको देखते हैं और मजबूती कितनी मिलती है इससे संगठन को?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और कार्यकर्ता को ही बढ़ावा देने के लिए हमारी पार्टी काम करती है, ताकि जो बूथ अध्यक्ष अब माननीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, हमारे गृह मंत्री जी हैं अमित शाह जी, वो बूथ अध्यक्ष से लेकर के वार्ड अध्यक्ष से लेकर के आज दुनिया के शिखर पर और भारत के शिखर में पहुंचे हैं। तो इसीलिए भारतीय जनता पार्टी, मैंने कहा कि कार्यकर्ता को बढ़ावा देने के लिए हम काम कर रहे हैं। कार्यकर्ता भी अपना एक उसका निर्धारित होता है कि मुझे कहाँ तक काम करना है, कहाँ तक मुझे पहुँचना है, और उसकी काबिलियत पर ही भारतीय जनता पार्टी तवज्जो देती है।
अच्छा विधायक जी, क्योंकि हम अक्सर देखते हैं कि कानून व्यवस्था पर लगातार सवाल उठते हुए भी नज़र आ रहे हैं और उत्तराखंड में ही अगर हम प्रदेश की बात करें तो लगातार महिला अपराध हों या फिर लूट की घटनाएं हों, अभी हाल फिलहाल में हरिद्वार में भी तस्वीरें सामने आई जहां पर चोरी हो, लूट हो, लगातार इस तरह की वारदातें भी नज़र आ रही हैं, महिलाओं के साथ अपराध बढ़े हैं। ऐसे में आपकी सरकार किस तरह से काम कर रही है? क्या अधिकारियों की भी लापरवाही है इसमें?
देखिए, मैं कहना चाहूँगा कि कुछ इस समय कुछ ऐसे कुछ हादसे हुए हैं और कुछ जिस तरह से महिलाओं के साथ कुछ हुआ है, किंतु हमारी सरकार तत्काल कार्रवाई करेगी और कर रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने पूरी कमान जिस तरह से अपने हाथों में लेते हुए तत्काल प्रभाव से कार्रवाई करने की बात कही है, तो मुझे लगता है कि जो अपराधी है वो अपराधी होता है, वो किसी जाति पंथ किसी दल से संबंधित नहीं होता है, उसका काम करना है अपराध करना। तो ऐसे लोगों को छोड़ेंगे नहीं, चाहे का हमारा पार्टी का कार्यकर्ता हो चाहे किसी अन्य पार्टी का कार्यकर्ता हो, वो बख्शेंगे नहीं, अपराधी को बख्शेंगे नहीं। और माननीय मुख्यमंत्री जी को मैं इस बात का धन्यवाद भी ज्ञापित करना चाहूँगा कि उन्होंने एक कड़ा कानून बनाया है, यानी कि जो अपराध करेगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा। और एक परिसंपत्तियों को लेकर के भी, जो परिसंपत्तियों को नुकसान पहुंचाने का काम करेगा, तोड़फोड़ करेगा, तो इस समय आपने देखा होगा कि कानून बन गया है, किसी भी तरह से वो बख्शा नहीं जाएगा। और वसूली की कार्रवाई भी, जो संपत्ति को क्षति पहुंचाने का काम करेगा, वो उसका जो जितना जितना भी आकलन होगा उसकी वसूली उसी से की जाएगी जो इस तरह का घृणित अपराध करेगा।
कि क्या आपको नहीं लगता ये कानून व्यवस्था बदहाल हो चुकी है उत्तराखंड में, क्योंकि अधिकारी उस तरह से काम करते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं जिस तरह से करना चाहिए?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं जगह जगह जा भी रहे हैं, देख भी रहे हैं कि कौन अधिकारी काम कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, और माननीय मुख्यमंत्री निर्णय भी ले रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जो अधिकारी काम नहीं करेगा, क्योंकि कानून व्यवस्था अगर दुरुस्त हो गई तो हम सब दुरुस्त होंगे, यानी कि सब ठीक हो जाएगा मामला। इसलिए कानून व्यवस्था के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने चिंता व्यक्त की और स्वयं जाकर के भी देखा और छापेमारी भी कर रहे हैं। तो इसलिए सबको इस राज्य के लिए, ये हमारा शांतिप्रिय राज्य है, ये देवभूमि है उत्तराखंड की, इसमें किसी भी प्रकार के इस तरह के अपराध को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जो अपराध करेगा उसको बख्शेंगे नहीं और उसको छोड़ेंगे नहीं।
विधायक जी, विपक्ष से जुड़े हुए भी कुछ सवाल ले लेते हैं। जिस तरह से अब लगातार वो दोबारा से केदारनाथ बचाओ यात्रा दोबारा चलाने जा रहे हैं, उन्होंने कहा है कि 11 और 12 तारीख को वो दोबारा से इस यात्रा को चलाएंगे। हालांकि इससे पहले हमने देखा था कि यात्रा चली थी, स्थगित हो गई थी। क्या मान रहे हैं, किस तरह का एजेंडा उनका आप देख रहे हैं इस यात्रा से संबंधित?
देखिए, कांग्रेस पार्टी उत्साहित है। उन्होंने अभी उपचुनाव जीता है, चाहे वो मंगलौर का चुनाव हो और चाहे बद्रीनाथ का हो, और ये सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास नहीं रहेंगी और इसीलिए वो यात्राएं भी कर रही है। अब केदारनाथ जी को लेकर के जो है उनका एक लक्ष्य है कि हम केदारनाथ को किसी तरह से हासिल करें, किंतु मुंगेरी लाल के सपने हैं उनके। वो भारतीय जनता पार्टी की सीट थी और आज भी भारतीय जनता पार्टी की सीट रहेगी और इसको मैं दावे के साथ कहता हूं क्योंकि जनता समझ चुकी है। और इसीलिए मैं कहना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी एक भारतीय जनता पार्टी का अपना एक स्वभाव है और हम जीरो से मान करके, यानी कि हम चुनाव में जब जाते हैं अपने आप को जीरो मानते हुए दूसरा कहाँ पर स्टैंड कर रहा है, यानी कि हम 40% में हैं तो हमको 51% में कैसे पहुंचना है, ये हमारा लक्ष्य होता है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने जो तय किया है कि किसी भी हालत में हाँ हम चुनाव जीतेंगे और चुनाव जीतने के लिए कार्यकर्ताओं को प्रेरित भी करेंगे और जनता की जो पीड़ाएं हैं उनको भी समझेंगे और उनका उनका निराकरण भी करेंगे।
विधायक जी, हाल फिलहाल में जैसे विधानसभा सत्र भी हुआ था और अब एक मांग भी देखने को उठ रही है कि गैरसैनी स्थायी हो, और वहीं पर यह भी देखा जाता है कि हरीश रावत जब भी कहीं पर जा रहे हैं तो वो एक ये बात ज़रूर कह रहे हैं कि अगर मेरे अपने मेरा साथ देते तो मैं गैरसैंण को स्थायी राजधानी बना देता।
देखिए, साथ तो उनको बहुत समय तक दिया गया, लंबे समय तक वो माननीय मुख्यमंत्री उत्तराखंड प्रदेश के रहे और हरीश रावत जी बहुत ही सीनियर लीडर्स हैं। और अब इस तरह का स्टेटमेंट देना कि मुझे अगर साथ मिलता तो मैं राजधानी बना देता, क्या किया आपने? पाँच साल तक आपकी सरकार रही, पाँच साल की सरकार में आप तीन साल तक मुख्यमंत्री भी रहे, किंतु आपने उस समय क्यों नहीं किया? भारतीय जनता पार्टी की सरकार जैसे ही सत्ता में आई तो भारतीय जनता पार्टी के माननीय मुख्यमंत्री उस समय के, उन्होंने तत्काल ग्रीष्मकालीन की राजधानी की घोषणा की और उसको जो वादा किया था उसको पूरा भी किया। अब रही अस्थायी राजधानी की बात, इसमें भी भारतीय जनता पार्टी सर्वदलीय विचार विमर्श करते हुए निर्णय लेगी, ये मैं कहना चाहूँगा।
धन्यवाद सर, HornbillTV से बातचीत करने के लिए। विधायक खजान दास जी को आप सुन रहे थे, जो कि तमाम विषयों पर हमसे बातचीत कर रहे थे और हमारे सभी सवालों पर उन्होंने जवाब भी दिया है। HornbillTV के लिए देहरादून से विशाल गर्ग।